Hello students, welcome to Global Online. So NTA UGC NET December 2023 examination के Paper 1 Pattern को लेकर के सभी स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं। उनको ये समझ में नहीं आ रहा कि क्या एक बार फिर से Paper 1 के एग्जामिनेशन का जो पैटर्न है वो चेंज होने वाला है। आप सभी स्टूडेंट्स को सबसे पहले तो मैं यही बता देना चाहती हूँ कि Paper 1 जो है ये सभी के लिए कॉमन पेपर होता है। सो इसका क्या पैटर्न है, लेटेस्ट क्या ट्रेंड चल रहा है, ये आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आप लोग पैटर्न और ये सब चीजों को अच्छे से समझ जाओगे तो ही आप अच्छे से एग्जामिनेशन की तैयारी कर पाओगे। सो, आगे बढ़ते हैं डिस्कशन की ओर। सो, सबसे पहले स्टूडेंट्स एक चीज जो आप लोगों को मैं क्लियर कर देना चाहती हूँ कि एग्जामिनेशन का जो ओवरऑल पैटर्न है उसमें ज्यादा कोई बदलाव नहीं आए हैं। हम ये बोल सकते हैं कि 30 टू 40% चेंजेस लगभग हर साल ही NTA Paper 1 के पैटर्न में करता है। वो चेंजेस क्या है ये हम देखते हैं। तो सबसे पहले तो Paper 1 में टोटल 10 यूनिट्स होती हैं। इन सभी 10 यूनिट्स का अगर आप लोग Paper 1 नोटिफिकेशन देखोगे या Paper 1 का कोई भी डिटेल्ड वीडियो देखोगे तो वो आपको यही बताएंगे कि Paper 1 में टोटल आप लोगों से पूछे जाते हैं 50 एमसीक्यूज एंड हर एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है। एंड ओवरऑल अगर हम देखें तो Paper 1 आपका रहता है 100 मार्क्स का। ये बात बिल्कुल सही है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं आए हैं। दूसरी बात जो पैटर्न को लेकर हमेशा हम लोग पढ़ते आए हैं, सुनते आए हैं, वो यही है कि हर एक यूनिट में से 5 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। टोटल 10 यूनिट्स हैं, सो यहाँ से इस अकॉर्डिंग 50 एमसीक्यूज एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो एग्जाम का जो पैटर्न है लेटेस्ट, अगर हम 2020 के बाद की पैटर्न की बात करें तो ये वाले पैटर्न में चेंजेस हो चुके हैं। तो वो क्या है वो हम आगे देखेंगे। उससे पहले आपको बता देती हूँ कि एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने के लिए Paper 1 का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। इसमें आसानी से आप लोग 80 प्लस स्कोर कर सकते हो अगर आप लोग एक स्मार्ट प्रिपरेशन करते हो। एंड आपकी स्मार्ट प्रिपरेशन के लिए complete course हम लेकर आए हैं जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल और एग्जाम के लेटेस्ट पैटर्न को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। इसमें हम आपको full syllabus video lectures provide करवाते हैं, डेली लाइव लेक्चर्स के साथ आपका पूरा सिलेबस कवर करवा दिया जाएगा। यहाँ पर हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में कोर्स अवेलेबल है। Full syllabus notes PDF format में मिल जाएंगे। 60 प्लस मॉक टेस्ट है जिसमें से as it is questions exam में आते हैं एंड आपको 80 प्लस स्कोर करने में ये हेल्प करता है। 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक में आपको previous year questions, most repeated questions और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मिल जाएंगे सॉल्यूशन और एक्सप्लेनेशन के साथ। सो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर जल्दी से कॉन्टैक्ट करके आप ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए फ्लैट 20% ऑफ अभी मैं लेकर आई हूँ।
यानी कि सिर्फ थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करने हैं। दो साल तक ये फीस वैलिड रहेगी, एक बार फीस देनी है, इसके अलावा कुछ भी आपको एक्स्ट्रा पे नहीं करना है। फ्री वीडियोस के लिए Global Online app को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखोगे, उसके ओवरव्यू के बाद कंटेंट पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हो डेमो वीडियोज हैं डिफरेंट एजुकेटर्स की, यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं, जहां पर आपको theory lectures, MCQ lectures, mock test और नोट्स मिल जाते हैं, जो कि एग्जाम क्वालिफाई करने में आपको बहुत ही ज्यादा मदद करेंगे। सो आज ही इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके। ओके, सो इसी के साथ डिस्कशन पर आगे बढ़ते हैं। सो जैसे मैं आपको बता रही थी कि 2020 के बाद एग्जामिनेशन का पैटर्न चेंज हो चुका है। ये वाला जो पैटर्न है ये बिल्कुल भी फॉलो नहीं किया जाता, ठीक है। अब क्या होता है, हर एक यूनिट का इक्वल वेटेज नहीं रखा गया है। कोई यूनिट्स Paper 1 में ऐसी हैं जहां से आपसे आठ से नौ क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं और कोई यूनिट्स ऐसी हैं जहां पर उनसे दो से तीन क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। अब इस चीज में भी एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन स्टूडेंट्स के माइंड में ये है, आप ये बोलोगे कि अच्छा तो मैम हमें बता दो कि कौन सी यूनिट से ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं हम उसको पढ़ लेंगे, कौन से यूनिट से कम क्वेश्चंस आते हैं हम उसको थोड़ा ज्यादा ध्यान नहीं देंगे, उसको थोड़ा पढ़ेंगे। तो ये भी एक कंफ्यूजन वाला पॉइंट है जो कि मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ कि देखो कोई भी ऐसी एक फिक्स्ड यूनिट नहीं है कि किसी में से आठ नौ क्वेश्चंस आ रहे हैं तो हर एक शिफ्ट में उसी में से आठ नौ क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। एक एग्जाम्पल के साथ ही बताती हूँ, जैसे रिसेंट जो जून 2023 का एग्जाम हुआ उसमें कुछ शिफ्ट्स ऐसी थी जहां पर टीचिंग एप्टीट्यूड से आठ से नौ क्वेश्चन पूछे गए, रिसर्च एप्टीट्यूड में से भी आप लोगों से दस क्वेश्चंस पूछे गए, एंड वहीं आईसीटी में से दो क्वेश्चन, हायर एजुकेशन में से एक क्वेश्चन, एनवायरनमेंट में से दो क्वेश्चंस ऐसे पूछे गए, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आप इन तीन यूनिट्स को बिल्कुल भी नहीं पढ़ोगे। एक दो शिफ्ट्स ऐसी भी थी जहां पर टीचिंग एप्टीट्यूड से दो तीन क्वेश्चंस पूछे गए, हायर एजुकेशन से आठ नौ क्वेश्चंस, इसमें से सात आठ क्वेश्चंस पूछे गए, तो काफी शिफ्ट्स ऐसी भी थी। तो देखो ओवरऑल मैं इस वीडियो में यही आप लोगों को फाइनल बताना चाहती हूँ कि Paper 1 का पैटर्न चेंज नहीं हुआ है, वही रहेगा कि हंड्रेड क्वेश्चंस सॉरी फिफ्टी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। बस ये है कि पूछने का तरीका थोड़ा सा बदल दिया गया है। हर एक यूनिट का बराबर का एक स्कोर पहले रहता था, बराबर क्वेश्चंस पूछे जाते थे, उस चीज में अभी थोड़े से बदलाव कर दिए गए हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि कोई यूनिट कम इम्पोर्टेंट है कोई ज्यादा इम्पोर्टेंट है, आपको हर एक यूनिट बराबर पढ़नी ही होगी। सिर्फ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, रीजनिंग और डेटा इंटरप्रिटेशन, ये तीन यूनिट्स ऐसी हैं जहां से श्योर हैं कि पांच पांच क्वेश्चंस ही पूछे जाएंगे, यानी कि पंद्रह क्वेश्चंस, यानी कि थर्टी मार्क्स यहाँ से आप लोग श्योर रख सकते हो। इसके अलावा बाकी के जितने भी यूनिट्स हैं उन यूनिट्स में किसी भी तरीके की श्योरिटी नहीं दी जा सकती कि कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आप लोग कैसे कीजिए, आप लोगों को जो भी अपने इंटरेस्ट की यूनिट लगती है, जैसे कई बच्चों को टीचिंग में इंटरेस्ट आ रहा होगा, कईयों को रिसर्च अच्छा लग रहा होगा, कुछ जो एनवायरनमेंट टाइप्स के स्टूडेंट्स हैं जिनका बैकग्राउंड ऐसा है वो पीपल एनवायरनमेंट पढ़ लेंगे, जो कंप्यूटर साइंस वाले स्टूडेंट्स हैं या जिनको कंप्यूटर्स बहुत अच्छे से आता है वो आईसीटी में इंटरेस्ट लेंगे। तो जो आपकी फेवरेट यूनिट है वहां से पढ़ाई शुरू कीजिए और धीरे-धीरे हर एक यूनिट को कवर करते रहिए। ऑलरेडी मैं आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैंने आपके साथ हंड्रेड डेज प्लान शेयर किया हुआ है। हंड्रेड डेज प्लान में मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया है कि Paper 1 को कैसे आप लोग टारगेट कर सकते हो, Paper 1 में कैसे आप लोग अच्छा स्कोर कर सकते हो। तो कोई भी डाउट है आप सभी स्टूडेंट्स गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर जरूर कांटेक्ट कर लीजिए। मेरा नाम है अंकिता सूद, आप यहाँ पर कांटेक्ट कर, करके सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.